Cashe App से यहाँ पे आप देख सकते हो कि मुझे यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये का क्रेडिट लिमिट मिला है। तो मैं इस क्रेडिट लिमिट को चाहूँ तो मैं अपने बैंक अकाउंट में तुरंत के तुरंत विड्रॉ भी कर सकता हूँ और इस क्रेडिट लिमिट से दोस्तों मैं यहाँ पे अपना कुछ भी शॉपिंग भी कर सकता हूँ। जो कि शॉपिंग करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे कोई भी इंटरेस्ट यहाँ पे हमें नहीं देना होगा। अगर इसी पैसे को अगर हम बैंक में विड्रॉ करेंगे तो हमें कितना कितना चार्ज देना होता है, तो चलिए इस वीडियो में देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों अगर इस, ये वाला जो हमारा पैसा है कि अवेलेबल क्रेडिट पाँच हज़ार, तो ये पाँच हज़ार जो है, इस पाँच हज़ार को अगर हम बैंक अकाउंट में लेते हैं तो हमें यहाँ पे कैसे लेना है, तो यहाँ पे देखिए बैंक अकाउंट में लेने के लिए यहाँ पे देखिए कैसे ये नब्बे दिन के लिए ये पैसा आपको मिलने वाले हैं 2.5% के हिसाब से, यानी कि जो इंटरेस्ट रेट होगा 2.5%। तो यहाँ पे चलिए हम अप्लाई नाउ पर क्लिक करते हैं और अप्लाई नाउ पर हमने क्लिक किया। अप्लाई नाउ पर जैसे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ हमसे यहाँ पे ऑफिशियल ईमेल वेरिफिकेशन के लिए बोला जा रहा है, तो हमने ऑलरेडी यहाँ पे अपना ऑफिशियल ईमेल यहाँ पे डाला है, तो हम स्किप कर देंगे। स्किप करने के बाद आगे का इंटरफेस कुछ ऐसा आएगा। इंटरफेस आपसे पूछा जा रहा है confirm bank a details to apply loan, bank name Punjab National Bank, account number ये ये है, आईएफएससी कोड ये ये है, आपका जो आपका जो भी आपका यूपीआई है, यूपीआई आईडी जो है आपका ये ये है, ये सब चीज़ें आपकी सही है तो कंफर्म कर दीजिए। अगर सही नहीं है, इसमें आपको कुछ गलती लग रहा है तो आप यहाँ पे एडिटिंग पर क्लिक करके एडिटिंग कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप ये सब चीज़ें सही है तो आपको यहाँ पे कंफर्म पर क्लिक कर देना है। जैसे एग्जांपल के लिए आप देख सकते हो कि मेरा यहाँ पे सभी चीज़ सही है तो हम कंफर्म पर क्लिक कर देंगे। जैसे हमने कंफर्म पर क्लिक किया तो मैं आपको लाइव दिखाने का फुल प्रयास कर रहा हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो कि मुझे अगर हम यहाँ से अगर पाँच हज़ार रुपये का अगर लोन लेता हूँ तो मैं एग्जाम्पल के लिए मैं देखिए मुझे पाँच हज़ार का अप्रूवल किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैं पाँच हज़ार पर सिलेक्ट कर दिया। सिलेक्ट करने के बाद अब हमें क्या करना होगा कि अगर हमें कैसी ले पाँच हज़ार का लोन लेना होगा तो सिलेक्ट प्रोसेस पे हमें क्लिक करना होगा। मतलब यहाँ पे आपको बताना होगा कि हम किस लिए लोन ले रहे हैं, तो हम मेडिकल के लिए ले रहे हैं कि ट्रेवल के लिए ले रहे हैं कि लो, लोन को रिक्वायरमेंट के लिए ले रहे हैं या शॉपिंग करने के लिए ले रहे हैं, कुछ भी करने के लिए आप ले रहे हैं, लेकिन आपको एक यहाँ पर रीज़न बताना पड़ेगा। तो चलिए मैं यहाँ पे कोई सा भी एक रीज़न मैं अपने यहाँ पे डाल देता हूँ। जैसे यहाँ पे मैं डाल देता हूँ, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, यहाँ पे शॉपिंग के लिए मैं डाल देता हूँ। शॉपिंग पर मैंने क्लिक कर दिया है और क्लिक करने के बाद हम ओके पर क्लिक कर देंगे। ओके पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों अब हम यहाँ से आप देखिएगा, अब आपको हम सच्चाई यहाँ पे बताते हैं कि Cashe App हमें कहाँ कहाँ से इंटरेस्ट इतना सारे पूरा देता है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे आपके जो अमाउंट है पाँच हज़ार रुपये में से छियालीस सौ सोलह रुपये आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट होंगे, ठीक है। और यहाँ पे आपको आप देख सकते हो कि जो कि इंटरेस्ट रेट होगा तीन सौ सतहत्तर रुपये होंगे और वहाँ पे प्रोसेस फीस आप देख सकते हो कि एक सौ पच्चीस रुपये इसमें से कटने वाले हैं और जो कि ऑन चार्ज यहाँ पे आपको पचास रुपये देने होंगे, डॉक्यूमेंटेशन चार्ज आपको पचास रुपये देने होंगे और वेरिफिकेशन चार्ज आपको पचास रुपये, अर्जेंट चार्ज आपको पचास रुपये, जी एस टी उनसठ रुपया और यहाँ पे बीस रुपये आपको, और टोकन लोन अमाउंट पाँच हज़ार बीस, यानी टोटल मिला के आपको पाँच हज़ार बीस ही देना है। और यहाँ पे यहाँ पे आप तीन महीने के लिए आप इस इस लोन पाँच हज़ार पाँच हज़ार का लोन आप ले सकते हो तीन महीने के लिए, जिसका होगा अट्ठारह अठारह सौ का एम आई। तो अट्ठारह अठारह सौ का एम आई होगा तो अट्ठारह तिहाई चौवन चौवन सौ तो ऐसे हो गया, छियालीस सौ रुपया हमें ये बैंक अकाउंट में दे रहे हैं काट पीट के, तो कितना हमें ब्याज हो गया, तो छियालीस चार हो गया पचास और पचास चार हो गया चौवन, यानी कि आठ सौ रुपया हमें यहाँ पे तीन महीने में हमें ब्याज जो जो ब्याज हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें तीन महीने में आठ सौ रुपये का ब्याज हमें यहाँ पे देना पड़ता है। अगर ये सब प्रोसेस फीस ना काटे तो हमें थोड़ा सा बचत हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे प्रोसेस फीस हर ऐप काटती है तो कैसी ऐप भी करता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए हम लाइव आपको हम एक हज़ार रुपया यहाँ से लेकर हम आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नौ सौ तेईस रुपया हमारे बैंक अकाउंट में आएंगे और इसके बाद इंटरेस्ट रेट जो होगा पचहत्तर रुपया होगा, प्रोसेस फीस जो होगी पंचानवे सॉरी पच्चीस रुपया होगा और ऑर्डर चार्ज दस रुपये होंगे, डॉक्यूमेंट चार्ज दस रुपया होंगे, वेरिफिकेशन चार्ज दस रुपया होंगे, अर्जेंट चार्ज दस रुपया होगा, जीएसटी बारह रुपया होंगे। तो इसमें से <laughs> टोटल हमसे लिया जाएगा कितना, एक हज़ार चार रुपया, जिसका एम आई होगा तीन महीना, तीन मंथ के लिए, तो तीन सौ उनसठ उनसठ रुपया हमें पे करना होगा। तीन सौ उनसठ उनसठ रुपया हम अगर पे कर देंगे तो इनका लोन सज जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पे हम यहाँ पे यहाँ पे करते हैं क्लिक। यहाँ पे हमने प्रोसेस पर क्लिक कर दिया। प्रोसेस पर क्लिक कर देने के बाद आगे का इंटरफेस देखिए यहाँ पे आ गया है, जो भी है आपको इंटरफेस आपको दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ अमाउंट टू डिपार्टमेंट यानी कि एक हज़ार उनासी रुपया हमें डिपार्टमेंट देना होगा। चलिए एक हज़ार का अस्सी रुपया ब्याज लग रहा है, काफ़ी अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इसमें से कितना हमें आएंगे खाते में, तो ये नौ सौ तेईस रुपये आएंगे, तो कोई बात नहीं। तो हम कंफर्म डिटेल्स पर हम क्लिक कर देते हैं। चलिए कंफर्म डिटेल्स पर हमने क्लिक किया तो देखिएगा हमारे खाते में जो है यहाँ पे इंटर your name आपसे पूछा जा रहा है, तो हम यहाँ पे अपना नाम डाल देंगे, जो भी मेरा नाम है मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लूँगा, मैं अपना नाम और यहाँ पे नाम डाल के प्रोसेस पर हम क्लिक कर दूंगा। यहाँ से मुझे फिंगर मांगा जा रहा है, तो शायद मेरा फिंगर ले ही लेता है, तो ले मेरा फिंगर नहीं ले रहा है तो मैं पिन से काम चला लेता हूँ। चलिए पासकोड से मैं काम अपना यहाँ पे चला देता हूँ, बराबर। इसके बाद मैं अपना पासकोड भी डाल दिया हूँ। इसके बाद देखते हैं कि मुझे यहाँ पे मेरे जो खाते में है वो बैलेंस आते हैं या नहीं। तो यहाँ पे देखिए हमारे लगता है मैं, मैं इसे अभी थोड़ा सा रेटिंग बाद में दूंगा, देखता हूँ मुझे खाते में my cash is the cash request is the being processed and the you will the distributor and the successful verification of document you can check you the status here the my cash. तो हम यहाँ पे कैश पर क्लिक करते हैं तो देखते हैं कि हमारा लोन अभी खाते में नहीं आया है। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरा यहाँ पे जो भी है रिक्वेस्ट यहाँ पे आप देख सकते हो सत्ताईस।
सत्ताईस दिसंबर 2022 प्रोसेस प्रोसेस में चला गया है। तो ये हमारा पैसा बहुत जल्दी हमारे बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। तुरंत का तुरंत तो नहीं होता है, लेकिन थोड़ा टाइम लगता है, एक दो घंटा लगेगा या दो दिन लगेगा या तीन दिन लगेगा, ये तो हमें भी पता नहीं है, लेकिन देखते हैं कि कितने देरी में ये पैसा हमारे बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है। तो अभी हमने यहाँ पे दोस्तों कुछ मिनटों यहाँ पे हम अगर अगर बात कर लेते हैं दो तीन मिनट अगर रुक कर, अगर जैसे ही हमारे खाते में पैसा आता है उस पर मैं एक वीडियो बना दूंगा कि हमारे Cashe App कितना देरी में पैसा दे देता है और प्रोसेस होने में कितना टाइम लगता है, ये सब के जो बारे में होगा एक सेपरेट वीडियो बनाकर आप लोग के साथ शेयर किया जाएगा। और दोस्तों एक छोटी सी वीडियो में इतना ही, और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड के साथ जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा। और फिर मिलते हैं कोई हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, thank you for watching. और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का, और अपना समय कीमती देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का।